श्रीविष्णोरष्टाविंशतिनामस्तोत्रम्। अर्जुन उवाच, किं नु नाम सहस्त्राणि जपते च पुनः पुनः, यानि नामानि दिव्यानि तानि चाचक्ष्व केशव। अर्जुन ने पूछा, हे केशव, मनुष्य बार बार एक हजार नामों का जप क्यों करता है? आपके जो दिव्य नाम हो उनका वर्णन कीजिए। श्री भगवान उवाच, मत्स्यं कूर्मं वराहं च वामनं च जनार्दनं गोविन्दं पुण्डरीकाक्षं माधवं मधुसूदनं पद्मनाभं सहस्राक्षं वनमालिं हलायुधं गोवर्धनं हृषीकेशं वैकुण्ठं पुरुषोत्तमं विश्वरूपं वासुदेवं रामं नारायणं हरिं दामोदरं श्रीधरं च वेदाङ्गगरुडध्वजम् अनन्तं कृष्णगोपालं जपतो नास्ति पातकं। गवां कोटिप्रदानस्य अश्वमेधशतस्य च कन्यादानसहस्राणां फलं प्राप्नोति मानवः। अमायां वा पौर्णमास्यामेकादश्यां तथैव च संध्याकाले स्मरेन्नित्यं प्रातःकाले तथैव च मध्याह्ने च जपन्नित्यं सर्वपापैः प्रमुच्यते। श्री भगवान बोले, अर्जुन, मत्स्य, कूर्म, वराह, वामन, जनार्दन, गोविंद, पुंडरीकाक्ष, माधव, मधुसूदन, पद्मनाभ, सहस्राक्ष, वनमाली, हलायुध, गोवर्धन, ऋषिकेश, वैकुंठ, पुरुषोत्तम, विश्वरूप, वासुदेव, राम, नारायण, हरि, दामोदर, श्रीधर, वेदांग, गरुड़ध्वज, अनंतम और कृष्ण गोपाल, इन नामों का जप करने वाले मनुष्य के भीतर पाप नहीं रहता। वह एक करोड़ गोदान, एक सौ अश्वमेध यज्ञ और एक हजार कन्यादान का फल प्राप्त करता है। अमावस्या, पूर्णिमा तथा एकादशी तिथि को और प्रतिदिन सायं, प्रातः एवं मध्याह्न के समय इन नामों का स्मरण पूर्वक जप करने वाला पुरुष संपूर्ण पापों से मुक्त हो जाता है। इति श्री krishna arjun samvad श्रीविष्णोरष्टाविंशतिनामस्तोत्रम् संपूर्णम। जय shri krishna.